हेलो एब्रिवन आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल लवली डीचर और मैं हूँ आपकी दोस्पवनीतकार और स्वागत है आपका क्लास 7 साइंस चाप्टर नमबर 3 पाइबर टू फैबरिक के पार्ट 2 में तो चलो आज की इस वीडियो को बिना किस देरी के शुरू करते हैं स्टार्ट करेंगे एक्टिविटी 3.2 से तो आप क्या कर सकते हो आप उन आनिमल्स की जिनसे हमें वूल मिलता है आप उनकी फोटोस कलेक्ट कर अपने स्क्राप बुक में पेस्ट कर सकते हो या फिर अगर आप पिच्छ नहीं कर पा रहे हो तो आप उन्हें ड्रौ भी क अलग अलग भाशा में उन आनिमल्स को क्या गुलाया जाता है जैसे कि शीप, गोट, याग ऐसे आनिमल्स की लोकल लैंविज अब थोड़ा से ध्यान हम अक्टिविटी 3.3 की तरफ भी देते हैं तो यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको इंडिया और वाइल का मै जाती है और आपको कलर से, कलर की हैज से अलग-अलग कलर अलग-अलग गोल्ड येल्डिंग आनिमल्स की लिए यूस करना है और बताना है, डिनोट करना है कि कौन से पर्टिकुलर एरिया में कौन सा आनिमल पाया जाता है वूल को अप्टेन करने के लिए शीप्स की रियर की जाती है उनके हेर को कट किया जाता है और उस हेर को यान के अंदर प्रोसेस कर दिया जाता है यह सुनने में तो बहुत छुटा सा प्रोसेस लग रहा है लेकिन इसमें बहुत सारे अलग अलग प्रोसेस और बहुत सारे काम किये जाते हैं और यह काफी महीनों का काम होता है इतना सा वूल बनाने के लिए, तो अब हम इस प्रोसेस को डीटेल में पढ़ना चालू करते हैं, सबसे पहले हम पढ़ेंगे रियरिंग और ब्रीडिंग ऑफ शीप के बारे में, तो चलो शिरू करते हैं, तो सबसे पहले अगर आप जम्मू कश्मीर, हिमाचल परदेश, उत उत्राखंड, अरुनाचल परदेश या सिक्किम के पहाडों पर जाओगे, या फिर आप हरियाना, गुज्राद, पंजाब या राजिस्थान के प्लेंज के उपर चाओगे, तो आपको जो शेपर्ड्स हैं वो शीप को ग्रेजिंग कराते हुए दिखेंगे, अब ग्रेज नहीं नहीं भीमाध पर ख आटी है और प्राइपिंग अर ब्रंडाव के बलुच्वार, या नहीं सब जो तो यह नहीं ऐचाचेय sop 거는 tea,ення ऐखलो ग्रेजिंग कराती हैं, चाहित तो अर्चंट ग्रेस मिन्रियंग कराते नहीं थी उपसंद लो पट्ते, उन्हें सब तो बल पहली मिक्शर भी दियते हैं पहले मिक्सचर में पहले 알क Indy कि क्वैले निकाने के बाद का मिक्सचर रह जाता है उसे हम कहते हैं ओईल, केक्स और मिनरल्स का मिक्स्चर भी खिलाते हैं उन शीप्स को और उन्हें leaves, grains और dry fodder खिलाया जाता है हमारी country इंडिया के अंदर काफी सारी जगा पर sheep को rear करा जाता है उनमें से कुछ sheep की breed ऐसी होती है जिनके जिनसे हमें काफी अच्छी quality और texture का wool मिलता है और उनसे हमें large quantity में भी wool जो है मिलता है तो इसे ही अब हमने जैसे की इंट्रोडक्शन पैड में पढ़ा था selective breeding अब इंप sheep के अंदर selective breeding की जाती है जहां पर एक parent काफी अच्छी breed का होता है जिससे हमें काफी अच्छी quality और texture का wool मिलता है तो अगर एक parent ऐसा हो तो जो special character obtain होगा वो भी काफी अच्छी quality का wool देगा जिससे हमें काफी अच्छा wool मिलेगा काफी जादा wool मिलेगा और हमारा काफी फाइदा भी होगा इसलिए sheep की selective breeding जो है की जाती है अब जैसे ही जो rearing वाली sheep है जिने पाला गया है उनके जैसे ही body पर काफी thick coat आ जाता है जो hair है उने shape कर लिया जाता है और भीच दिया जाता है वूल बनने के लिए तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है समाभ तो अगर आपको एच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करना चैनल के अनलत जाल को subscribe करना और इस वीडियो को शेयर भी करना ओके बाब बाई मिलते हैं अगले एपिसोड में